किसी भी electrical panel को बनाने के लिए switchgear के साथ साथ panel accessories का भी बहुत बड़ा योगदान होता है। मैंने पिछली वीडियो में panel accessories के कुछ कंपोनेंट के बारे में बताया है। Namaskar dosto, मैं हरिप्रकाश Electrical Tidbits में आपका स्वागत करता हूं। आज इस वीडियो में panel accessories के अन्य दूसरे कंपोनेंट के बारे में बात करेंगे। pvc channel. pvc channel को control panel में लगाकर उसके अंदर वायरिंग को ले जाते हैं। जहाँ जहाँ वायरिंग ले जानी होती है उधर नीचे चैनल लगाते हैं और चैनल के अंदर वायर दौड़ाकर कवर कर देते हैं, जिससे panel की वायरिंग व्यवस्था बहुत ही अच्छी और सुविधाजनक हो जाती है। pvc channel की थिकनेस 0.5 से 3 mm तक होती है, जो अलग-अलग प्रकार के ऊंचाई और चौड़ाई में उपलब्ध होती है। आप इसकी अलग-अलग प्रकार की साइज डिस्प्ले में देख सकते हैं। Bus bar supporter. Bus bar supporter electrical panel के अंदर एल्युमिनियम और कॉपर bus bar को face to face distance maintain करने के लिए, panel में बॉडी को bus bar को होल्ड करने के लिए तथा बॉडी से bus bar को आइसोलेट करने के लिए उपयोग किया जाता है। यह फाइबर ग्लास मटेरियल का बना होता है। इसमें हाई electrical और हाई मैकेनिकल स्ट्रेंथ होता है। bus bar supporter या इंसुलेटर विभिन्न प्रकार के होते हैं, जैसे conical type bus bar, finger type bus bar, hexagonal type bus bar, round type bus bar, L type bus bar तथा grip type bus bar. Round type, hexagonal type तथा conical type bus bar supporter के दोनों तरफ ब्रास के थ्रेड बने होते हैं। ब्रास थ्रेड की साइज बढ़ने से डायमीटर और हाइट बढ़ जाती है तथा इंसुलेशन लेवल भी बढ़ जाती है। थ्रेड की साइज, bus bar supporter का डायमीटर और उसकी हाइट के हिसाब से bus bar supporter का सिलेक्शन किया जाता है। पीवीसी या brass gland panel के अंदर किसी भी अप्लायंस, switchgear या connector स्ट्रिप में जहां पर केबल को टर्मिनेट किया गया है, वहां से केबल खिंच जाने के कारण panel में शॉर्ट सर्किट हो सकता है, इसलिए panel में ग्लैंड लगाया जाता है। इनकमिंग आउटगोइंग केबल को Support देने के लिए तथा ग्लैंड प्लेट में केबल का स्थान निर्धारित करने के लिए भी केबल में ग्लैंड लगाया जाता है। केबल ग्लैंड नहीं लगाने से panel में केबल की आउटगोइंग के चारों तरफ जगह बन जाने के कारण धूल, मिट्टी, जीव जंतु अंदर जाकर panel को डैमेज कर सकते हैं। केबल ग्लैंड निम्न प्रकार के होते हैं: pvc gland या PG threaded gland, brass gland. PVC gland polyamide, PVC या nylon 6 मटेरियल से बने होते हैं। पीजी ग्लैंड आजकल बहुत ही प्रचलित है। ये brass gland की तुलना में अच्छी फिनिशिंग वाले, वाटरप्रूफ, एंटी एब्रेसिव एवं कोरोजन प्रूफ होते हैं तथा इनकी प्राइस भी इकोनॉमिकल होती है। पीजी ग्लैंड के विभिन्न प्रकार की साइज आप डिस्प्ले में देख सकते हैं।
brass gland मुख्यतः flange type, single compression type एवं डबल कंप्रेशन टाइप के होते हैं। फ्लेंज टाइप केबल ग्लैंड को फिटिंग करना आसान होता है। सिंगल कंप्रेशन केबल ग्लैंड आमतौर पर हल्के आर्मर्ड केबल में प्रयोग किए जाते हैं, परंतु जहां हैवी आर्मर्ड केबल और जिस केबल पर एक्स्ट्रा Support की ज़रूरत होती है, वहां पर डबल कंप्रेशन वाले brass gland लगाए जाते हैं। terminal strip या connector. terminal strip एक प्रकार का इलेक्ट्रो connector होता है, जहां एक तरफ वायर को स्क्रू से टाइट कर उसके दूसरे सिरे से उसका कनेक्शन ले सकते हैं, या दूसरे शब्दों में यह किसी प्रकार के दो सिरों के बीच एक अस्थायी परमानेंट electrical जॉइंट होता है, जिसमें कभी भी कनेक्शन या रिमूवल किया जा सकता है। terminal strip या connector विभिन्न प्रकार के होते हैं, जैसे open type terminal strip, close type terminal strip, pluggable type terminal strip, DIN rail type terminal strip, fix type terminal strip. Open type, close type और fix type terminal strip generally panel के अंदर फिक्स करके इसमें से कंडक्टर ज्वाइन कर सर्किट निकाल लेते हैं, परंतु जहां मॉड्यूलर और फ्लेक्सिबल कनेक्शन सिस्टम की आवश्यकता होती है, वहां प्लगेबल टर्मिनल ब्लॉक यूज करते हैं। DIN rail mount terminal block को एमएस चैनल के अंदर जितनी आवश्यकता हो उतनी टर्मिनल डालकर काम में लिया जाता है।